हेलो दोस्तों, आज के इस Hindi to English translation video का sentence है, बच्चे स्कूल गए हैं। तो चलिए हम इसे English में translate करते हैं। अंत में आया है गए हैं। यदि sentence के अंत में क्रिया के साथ या है, ई है, ए है या फिर चुका है, चुकी है, चुके हैं आता है, इस तरह का sentence translate होता है presentperfecttense के नियम से। मतलब बच्चे स्कूल जा चुके हैं या बच्चे स्कूल गए हैं, इन दोनों sentence की English एक ही होती है। और ये है अफर्मेटिव। तो presentperfecttense के अफर्मेटिव sentence को English में translate करने का स्ट्रक्चर पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसमें है बच्चे, बच्चों को English में कहते हैं चिल्ड्रन, तो पहले द लगाएंगे, the children, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब have, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब इसमें गए हैं यानी जाना, जाना की English गो, गो का थर्ड फॉर्म होता है गॉन। उसके बाद हम लिखेंगे स्कूल गए हैं, यानी जहाँ भी जाना हो उससे पहले टू लगाएंगे, to school. The children have gone to school, बच्चे स्कूल गए हैं की English है the children have gone to school, the children have gone to school. या फिर यदि यह sentence नेगेटिव हो, जैसे कि बच्चे स्कूल नहीं गए हैं, इसकी English the children have not gone to school, the children have not gone to school. या फिर यदि यह sentence इंटरोगेटिव हो, जैसे कि क्या बच्चे स्कूल गए हैं, तो ये क्या से शुरू होने वाला इंटरोगेटिव sentence है, इसलिए पहले हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट। इसकी English have the children gone to school, have the children gone to school. अगर यह sentence हो बच्चे स्कूल क्यों नहीं गए हैं, तो ये डब्ल्यू एच वर्ड इंटरोगेटिव और नेगेटिव sentence है। तो डब्ल्यू एच वर्ड की English पहले लिखेंगे, इसमें डब्ल्यू एच वर्ड है क्यों, क्यों की English why, why have the children not gone to school. और भी sentences का English translation video देखने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको playlist मिल जाएगा, वहां क्लिक करके आप ऐसे बहुत सारे sentences का English translation video देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और भी hindi to english translation के नेक्स्ट video में नए sentence प्रैक्टिस के साथ। Thank you for watching.